Guys अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में एयरटेल का सिम यूज़ करते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसी पिन सेटिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका यूज़ करने के बाद आपके एयरटेल के इंटरनेट की स्पीड पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों एयरटेल के इंटरनेट की स्पीड को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ से SIM card and mobile data के ऊपर क्लिक कर देना है। तो क्या जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे उसके बाद आपको यहाँ से अपने एयरटेल के सिम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम, तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो क्या जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एयरटेल का एक बाय डिफ़ॉल्ट APN देखने को मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। इसके बाद आपको यहाँ से प्लस के आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक न्यू APN का फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ से नेम के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है स्पीड, इसके बाद आपको लिखना है बॉट, स्पीड बॉट के बाद आपको स्पेस देना है, इसके बाद आपको लिख देना है 2022। गाइस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना होगा, जो भी मैं यहाँ पे कैपिटल में लिख रहा है आपको कैपिटल में लिखना है, जो भी मैं यहाँ पे स्मॉल में लिख रहा है आपको स्मॉल में लिखना है, क्योंकि ये पिन सेटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। स्पीड का कैपिटल एस रहेगा और बोर्ड का कैपिटल बी रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ से APN के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है एयरटेल, इसके बाद आपको लिख देना है 2022, आपको पूरा स्मॉल लेटर में लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है, प्रॉक्सी आपका नॉट सेट रहेगा, पोर्ट भी आपका नॉट सेट रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे यूज़र नेम के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है S B at the rate, इसके बाद आपको लिख देना है फाइव जी, आपको पूरा स्मॉल लेटर में लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है, पासवर्ड आपका नॉट सेट रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्वर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे लिख देना है W W W dot Google dot com. इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है, एम एम एस सी आपका नॉट सेट रहेगा, एम एम एस प्रॉक्सी भी आपका नॉट सेट रहेगा, एम एम एस बोर्ड भी आपका नॉट सेट रहेगा, एम सी सी और एम एन सी आपके एरिया कोड होते हैं, आपको इनको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जो भी अब आपका है वैसे उसको बाय डिफ़ॉल्ट आपको छोड़ देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ऑथेंटिकेशन टैब के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ से इसमें सबसे लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, पी ए पी और चैप को। इसके बाद गाइस आपको यहाँ से APN टाइप के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे लिख देना है डिफ़ॉल्ट। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है। इसके बाद आपको यहाँ से APN प्रोटोकॉल के ऊपर क्लिक करना है और इसमें से आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, I P V four oblique I P V six. इसके बाद गाइस आपको यहाँ से APN रोमिंग प्रोटोकॉल के ऊपर क्लिक करना है और इसमें से भी आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, I P V four oblique I P V six.
इसके बाद गाइस जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है बेरर होता है, तो आपको यहाँ से बेरर के ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अनस्पेसिफाइड टिक है, इसको अनटिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जितने भी बेरर शो हो रहे हैं सबको एक एक करके आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस हम यहाँ से सभी बेरर को सिलेक्ट कर लेते हैं। गाइस कई सारी डिवाइसेस में एक से ज़्यादा बेरर सपोर्ट नहीं करते हैं, तो वहाँ पे केवल आप एल टी ई को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको नीचे जाना है, एम वी एन ओ टाइप आपका नॉट सेट रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको सेव कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पीड बॉट 2022 नाम का यहाँ पे नया पिन क्रिएट हो चुका है। इसके सामने आपको यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे, हो सकता है आपको यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए चला जाए, आपको वेट कर लेना, ये वापस आ जाएगा। उसके बाद जो आपके एयरटेल की इंटरनेट की स्पीड है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। गाइस अगर नहीं बढ़ती तो आपको एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट करके चेक कर लेना है। तो गाइस इस तरह से आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में इसी पिन का यूज़ करके अपने एयरटेल की इंटरनेट की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.